हाँ जी नमस्कार, गुड इवनिंग, जय हिंद, जय भारत। सारे लोग फटाफट से जुड़ जाइए। एक्चुअल में थोड़ी सी दिक्कत परेशानी हो गई थी आज, क्योंकि टेक्निकल इश्यूज आते रहते हैं, टेंशन नहीं लेनी है, है ना। चलिए सारे फटाफट से आ जाइए, उसके बाद शुरुआत कर देते हैं आज के दिन की, जिसके अंदर हम लोग जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर जो है डिस्कस करने वाले हैं। फटाफट से सारे लोग आ जाइए। अगर मेरी आवाज़ क्लियर हो तो जरा एक बार यस लिख टाइप कर दोगे। अगर मेरी आवाज़ आप लोगों तक क्लियर पहुंच रही है तो जरा यस टाइप कर दो, फिर हम शुरुआत करते हैं भैया ना। चलिए बहुत अच्छे, आ, फटाफट से। जी हाँ जी, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग राघवी। चलो तो शुरुआत करें टाइम को ना गवाते हुए। मैं आपको बता देता हूं कि आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर यानी कि 11 अक्टूबर का, जो कि हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। सारे लोग जुड़ जाइए, उसके बाद शुरुआत कर देते हैं आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर की। उससे पहले आपके सामने आज का मोटिवेशनल कोट, ठीक, कि जिंदगी में इतनी शिद्दत के साथ अपने किरदार को निभाओ, जिंदगी में इतनी शिद्दत के साथ अपने किरदार को निभाओ कि, कि पर्दा गिरने के बाद भी तालियां बजती रहे, तालियां बजती रहे। जी बिल्कुल सही बात है। अपने किरदार को इस तरीके से निभाया जाए कि लोग आपको, अगर बाई चांस आपका कुछ हो जाए, चले जाओ इस दुनिया को छोड़कर, तो आपको लोग याद करें, आपके नाम की तालियां जो है वो बजाते रहें। जी हाँ, चलिए तो देखते हैं। सबसे पहले आज बात करते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की। आपको मालूम है कि पिछले अगर हम मैं तीन महीने की बात करूं तो इन तीन महीनों के अंदर इंडिया के अंदर अगर देखें तो यानी कि क्या इन तीन चार महीनों में तीसरे यानी कि नए जो चीफ जस्टिस है वो आने वाले हैं, यानी कि फटाफट से चेंज हो चुके हैं। जी हाँ, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की अगर हम मैं बात करूं तो ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले तो chief justice of India and the जज of the Supreme Court are appointed by the president. कभी भी आपसे पूछा जाए कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है, या फिर सुप्रीम कोर्ट के जितने भी जजेस होते हैं उनको किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है, तो ध्यान में रखना है हमारे प्रेसिडेंट जो है इस समय कौन है, द्रौपदी मुर्मू है, याद रखना है, ठीक है। तो उनके द्वारा जो है नियुक्त किए जाते हैं, जो कि क्लोज टू और आर्टिकल 124 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, यानी कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसका कौन से आर्टिकल के तहत इनकी नियुक्ति होती है, तो नियुक्ति होती है 124 के तहत, ध्यान में रखना है, ठीक है। पहले सीजीआई यानी कि first chief justice of India कौन थे, तो हरिला, हरिलाल कानिया जो है वो भारत के पहले जो है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे। ट्वेंटी सेकेंड नंबर के Kamal Narayan Singh was the shortest serving chief justice of India, यानी कि सबसे कम समय के लिए अगर कोई चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहे थे तो वो रहे थे कमल नारायण सिंह, जो कि मात्र 17 डेज तक क्या है कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहे थे, ध्यान में रखना है सब लोगों ने, ठीक है। उसके बाद में अगर हम बात करें तो 21 नवंबर 1991 से लेकर 12 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे तक रहे थे, ध्यान में रखना है। ट्वेंटी फोर्थ नंबर के ललित मोहन शर्मा जो कि 85 डेज के लिए रहे थे, और थर्टी सेकेंड नंबर के गोपाल बल्लभ पटनायक जो है वो 40 डेज के लिए रहे थे, ध्यान में रखना है। थर्टी फोर्थ नंबर के एस राजेंद्र बाबू जो है वो 29 डेज के लिए रहे थे, ये भी ध्यान में रखना है। लेकिन मोस्ट इंपोर्टेंट चीज कि अभी रिसेंटली फोर्टी नाइन्थ नंबर के है, लेकिन फोर्टी एट्थ नंबर के कौन थे? तो एनवी रमन्ना जो है वो फोर्टी एट्थ नंबर के थे। फोर्टी नाइन नंबर के इस समय जो है उनका नाम है उदय उमेश ललित, जो कि 43 डेज के लिए रहेंगे। Sixth member of the judiciary जो है यानी कि टेन्योर जिन्होंने लेस देन 100 डेज तक कंप्लीट किया है। और सबसे बड़ी चीज, सबसे बड़ी चीज कि अगर आपसे ये पूछा जाए कि 50वें नंबर के कौन बनेंगे अभी, फिफ्टी मोस्ट इंपोर्टेंट है एग्जाम के अंदर 100% पूछा जाएगा कि अगर हम देखें तो ध्यान रखना है कि 50वें नंबर के कौन बनेंगे, तो डी वाई चंद्रचूड़ बनेंगे, ध्यान में रखना डी वाई चंद्रचूड़, ठीक है, डी वाई चंद्रचूड़। और अगर आपसे पूछा जाए लॉन्गेस्ट सर्विंग सीजीआई यानी कि सबसे ज्यादा समय तक कौन रहे थे, तो यशवंत विष्णु चंद्रचूड़ रहे थे, जो कि डीवाई चंद्रचूड़ के पिताजी थे, ठीक है। 7 साल एक सौ उनचालीस दिन के लिए रहे थे। ये खास करके आप लोगों ने ध्यान में रखना है। आज तक सबसे ज्यादा समय काम करने वाले इंपॉर्टेंट नहीं थे, लेकिन अब इंपॉर्टेंट हो गए। क्यों? क्योंकि डीवाई चंद्रचूड़ जो है वो भी क्या है कि इंडिया के जो अब 50वें नंबर के बने, तो इनके पिताजी का नाम था यशवंत विष्णु चंद्रचूड़, जो कि लॉन्गेस्ट सर्विस यानी कि क्या है हमारे पास रहे हैं, ध्यान में रखना है। क्लियर है? होप सो आपको बात जो है वो समझ में आ रही होगी अच्छे तरीके से कंप्लीटली। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट। तो देखते हैं ये भाई साहब आपको दिखाई दे रहे हैं, इनका नाम क्या है? अगर किसी ने देखा हो, क्रिकेट देखते होंगे तो 100% आपको मालूम होगा। अगर क्रिकेट से जिसको प्यार है, है ना, जो क्रिकेट खेलता है, क्रिकेट देखता है, उसको 100% मालूम होगा, ठीक है। ये कौन है? तो ये पहले एंग्लो इंडियन ऐसे पर्सन थे जो भारत के लिए यानी कि जिन्होंने खेला था, भारतीय टीम में खेले थे, पहले एंग्लो इंडियन थे ऐसे, ठीक है, जो भारत के लिए खेले थे, ठीक है। इनका नाम क्या है? तो ध्यान दीजिए, ये है रोजर बिन्नी। क्या नाम है? रोजर बिन्नी, जो कि नेक्स्ट बीसीसीआई प्रेसिडेंट बनने जा रहे हैं। कहां से हैं? बेंगलुरु से हैं। Binny was the first Anglo Indian Scottish थे जो कि play cricket for India, India के लिए इन्होंने क्रिकेट खेला था। इस समय वाइस प्रेसिडेंट की बात की जाए कौन है बीसीसीआई के, तो याद रखना है राजीव शुक्ला है। टोटल मेंबर इसके अंदर 42 है। और फाउंडेशन की बात करें तो 1928 के अंदर इसका फाउंडेशन हुआ था, जिसका हेडक्वार्टर है मुंबई के अंदर, ध्यान में रखना है, ठीक है। सीईओ का नाम है हेमंग अमीन और सेक्रेटरी है जय शाह, ठीक है। और मेन कोच की बात करें तो राहुल द्रविड़ है और वुमेन कोच की बात की जाए तो रमेश पवार है। ये आप लोगों ने ध्यान में रखना है। लेकिन इसके साथ में एक इंपॉर्टेंट चीज जो आपको मालूम होनी चाहिए वो है कि पूरे वर्ल्ड के अंदर, पूरे वर्ल्ड के अंदर सबसे यानी कि अमीर अगर कोई है आईसीआईसीआई के बाद क्रिकेट बोर्ड में तो वो बीसीसीआई है, ये ध्यान में रखना है, है ना, ये हमें मालूम होना चाहिए। चलिए जी हाँ, 11th अक्टूबर, आज हमारा डे है 11th अक्टूबर, और 11th अक्टूबर को एक डे बनाया जाता है जिसका नाम है इंटरनेशनल डे ऑफ गर्ल। क्या है? इंटरनेशनल डे ऑफ गर्ल। इस साल की जो थीम है वो क्या रखी गई थी, तो याद रखना है, और टाइम इज नाउ और राइट और फ्यूचर, ये इस साल की थीम रखी गई है जो कि आप लोगों ने ध्यान में रखना है। 11th अक्टूबर को international day of the girl यानी कि बनाया जाता है, और 11 मार्च जो है, 11 मार्च 11th मार्च को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे बनाया जाता है, आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है, तो ये भी ध्यान में रखना है। ये है भारतीय टीम की इस समय कैप्टन, ठीक है, हरमनप्रीत कौर। ये दोनों ICC player of the month रहे हैं सितंबर मंथ के, ये भी हम लोगों ने ध्यान में रखना है। लेकिन इसके लिए इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता दूं कि जनवरी, जनवरी 2021 से, 2021 से अगर हम बात करें तो आईसीसी है ना, ICC player of the month की शुरुआत हुई थी, प्लेयर ऑफ द मंथ की शुरुआत हुई थी, जिसके अंदर अगर हम बात करें तो ध्यान रखना है कि वहां से शुरू किया और इस समय 2022 चल रहा है, तो इस समय कौन रहे हैं, महिला के अंदर जो है वो रही है हरमनप्रीत कौर, और, अ, मेंस में रहे हैं मोहम्मद रिजवान। ये खास करके हम लोगों ने ध्यान रखना है। चलिए पहला क्वेश्चन आज का फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, स्टेटमेंट बेस है, और आपको मालूम है कि आजकल बहुत सारे ऐसे एग्जाम जैसे कि बैंक करके, बैंक के एग्जाम जो है, ठीक है, उनके अंदर खास करके ध्यान में रखना है कि स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन जो है वो हम लोगों से पूछे जाते होते हैं, ठीक है। बात हो रही है यहां पर एक ब्रिज है, ठीक है, जिसका नाम है केर्च ब्रिज, जो कि consider the following statement, it is road and rail bridge connecting Russia and Ukraine. बिल्कुल सही बात है, ठीक है। मैं आपको बता दूं कि ये जो है ब्रिज जो है वो यूक्रेन के अंदर एक जगह है क्रीमिया, ठीक है, उसको ये ब्रिज जो है वो जोड़ता है। दूसरा है it is the longest bridge in Europe, हो सकता है। The bridge is crucial for the supply of fuel, food and other production, product from Russia. Russia से यानी कि वहां पर कुछ चीजें पहुंचाने के लिए यूज किया जाता है। चलिए पहले इसके ऊपर हम चर्चा करते हैं, फिर बाद में ये इमेज हम लोग देखेंगे, ठीक है। पहले देख लेते हैं ये, देखो केर्च ब्रिज जो है आल्सो नाउ है, जिसको क्रीमिया ब्रिज के नाम से भी जाना जाता है, ध्यान में रखना। देखो यहां इंग्लिश में लिखा हुआ है, मैं आपको सारी कहानी हिंदी में बताऊंगा, ठीक है। आप अगर नोटबुक लेके बैठे हो तो साथ-साथ में लिखते जाना, नहीं तो वीडियो को बाद में देख लेना, लिख लेना, ठीक है। ये ब्रिज जो है इसको क्रीमिया ब्रिज के नाम से जाना जाता है, जो कि road and rail bridge connecting है, जो कि रशिया से क्रीमिया पेनिनसुला को जोड़ता है। यानी कि पहला जो है वो स्टेटमेंट हमारा गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि वहां पर अगर हम बात करें तो उसने लिखा है कि यूक्रेन को जोड़ता है। किसको जोड़ता है? यूक्रेन को जोड़ता है। तो यूक्रेन की जगह मैंने क्या बोला, ये आएगा कि ये भैया क्रीमिया को जोड़ता है, ना कि रसिया, क्रीमिया पेनिसुला को जोड़ता है, ध्यान में रखना है। क्लियर है? ठीक है, क्लियर है इतनी चीज, ये ध्यान में रखना है। दूसरा अगर हम बात करें तो आगे क्या दिया गया देखिए कि लॉन्गेस्ट ब्रिज है यूरोप में, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट हमारा बिल्कुल सही होगा, है ना। ब्रिज जो है वो हम कह सकते हैं कि क्रेस्ट स्ट्रेट जो है उसके ऊपर से डायरेक्टली जो है लिंक करता है। रसिया का ट्रांसपोर्ट नेटवर्क है क्रीमिया पेनिसुला के साथ, ध्यान में रखना है। और 2014 के अंदर जो है यानी कि रसिया से यूक्रेन के बीच में इसको एनेक्सेड किया गया था। 19 किलोमीटर लंबा ये ब्रिज है जो कि व्लादिमीर पुतिन द्वारा ये प्रोजेक्ट जो है वो बनाया गया था और इसको ओपन किया गया था 2018 के अंदर ये ओपन हो गया था, ठीक है। न्यूज में क्यों है वो भी चर्चा करेंगे, ध्यान दीजिएगा। और सबसे बड़ी चीज कि लास्ट स्टेटमेंट दिया गया है कि मेजर रोल जो सप्लाई करता है, फ्यूल है, फूड है, अदर की गुड्स जो है वो सप्लाई करता है, ये भी बिल्कुल सही है, इसीलिए तो इसको बनाया गया है, है ना। तो कहने का मतलब हमारे सामने जो चीजें दी गई है, पहला स्टेटमेंट गलत है, दूसरा भी सही है और तीसरा भी सही है, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा तो इसका राइट आंसर हमारा क्या होगा, राइट आंसर हमारा आएगा डी ऑप्शन आएगा। चलो इमेज से समझते हैं क्या हुआ था। ध्यान दीजिए, रिसेंटली अगर हम बात करें तो ये जो ब्रिज बना हुआ है ये रेल और रोड, रेल और रोड दोनों तरह के ब्रिज बनाया गया है ये, है ना। इंडिया के अंदर भी आपको पता है ब्रह्मपुत्र नदी जो है, मैं यहां पर एक एक्स्ट्रा चीज बता देता हूं, ब्रह्मपुत्र नदी जो है जो कि आसाम से अरुणाचल प्रदेश को जोड़ती है, उसके ऊपर भी एक ब्रिज बना था, ठीक है। और वो ब्रिज भी कौन सा था, भारत का पहला रोड कम रेल ब्रिज था भी, रोड कम रेल ब्रिज था। नीचे से जो है यानी कि नीचे रेलगाड़ी चलती है, या यूं कह सकते हैं ऊपर नीचे रेलगाड़ी और ऊपर जो है वो किसका रोड बनी हुई है। तो ये वहां ऑलरेडी जो है वो बना गया। तो ये क्या है कि रेल कम रोड ब्रिज है एक तरह से। इस पे क्या हुआ था कि हमला किया गया जिसकी वजह से ये क्या हो गया, तहस नहस हो गया। और ये जो है इससे व्लादिमीर पुतिन साहब जो है पूरा गुस्से में आ गए और गुस्से में आके बोलते हैं कि अब हम 84 मिसाइल छोड़ी गई यूक्रेन के अंदर दो दिन के अंदर, दो दिन में 84 मिसाइल जो है वो छोड़ी गई है। देखो, the road and rail bridge linking Russia and the Crimean, Crimean यानी कि पेनिनसुला, जो कि damage in the powerful blast recently hitting a crucial supply route for Russia forces in Ukraine. ये खास करके ध्यान में रखना है। ये देखो रात को कितना सुंदर नजारा था, लेकिन जिस समय ये तहस नहस हो गया उसके बाद देखो आके जैसे ही मिसाइल गिरी है तो यहां से पूरा जो है वो कचरा हो गया, ठीक है। ये देखो किस तरीके से जोड़ता है। अच्छा, इसका नाम कैसे पड़ा है वो भी बता देता हूं। क्रीमिया के अंदर एक सिटी है जिसका नाम है क्रेस्ट, है ना, तो उसके ऊपर इसका नाम जो है ना वो गिरा हुआ है, ध्यान में रखना है। ये यहां से ब्लास्ट किया गया था, ठीक है। और देखो दिया साइट ऑफ एक्सप्लोरेशन, ठीक है। और ये जो ब्रिज है ये रसिया से यानी कि क्या है कि यहां को जोड़ता है, ये ध्यान में रखना है। ये यूक्रेन है, ये क्रीमिया है, ये यूक्रेन और ये क्रीमिया, क्रीमिया अलग से हिस्सा है, ध्यान में रखना है भैया, है ना।
क्रीमिया जो है वो अलग से हिस्सा है, ये भी हम लोगों ने ध्यान रखना है। क्लियर है? होप सो यहाँ तक सभी को आपको बात समझ में आई होगी। रसिया, ठीक है, व्लादिमीर पुतिन जो है याद रखना है, ठीक है, और इंपॉर्टेंट हो सकता है, पूछा जा सकता है। चलिए ध्यान दीजिएगा, अगर हम बात करें यहाँ पर पहले यूक्रेन की बात करते हैं, यूक्रेन की बात करते हैं। यूक्रेन की बात करें तो यहाँ की कैपिटल कीव है, जो काफी चर्चा में चल रही है। प्रेसिडेंट यहाँ के थे वोलोदिमीर जेलेंस्की, ध्यान रखना है वो वोलोदिमीर पुतिन है, ये वोलोदिमीर जेलेंस्की है, ये ध्यान में रखना है। करेंसी यहाँ की है रिविनिया, ठीक है। और अगर हम बात करें यहाँ की जो प्राइम मिनिस्टर है उनका नाम है डेनिस सिम्हाल, ठीक है, ये खास करके हम लोगों ने ध्यान में रखना है। उसके साथ में रसिया की बात करें तो व्लादिमीर पुतिन जो है वो यहाँ के प्रेसिडेंट है, है ना। कैपिटल यहाँ की मॉस्को है और यहाँ की करेंसी जो है वो रूबल है, ध्यान में रखना है। और यहाँ के यानी कि प्राइम मिनिस्टर नाम क्या है तो मिखाइल मिशुस्तिन जो है वो यहाँ के क्या है, प्राइम मिनिस्टर है, ये भी हम लोगों को मालूम होना चाहिए। अगर यहाँ तक सभी को बात समझ में आई, ये न्यूज समझ में आई, तो फटाफट से कमेंट बॉक्स के अंदर एक बार जो है क्या टाइप कर दोगे, फटाफट से कमेंट बॉक्स के अंदर डीसीए टाइप कर दीजिए भाई, डीसीए यानी कि डेली करंट अफेयर हमारा जो यानी कि शो का नाम है। आज का सेकंड क्वेश्चन आपके सामने क्या दिया गया, ध्यान से सुनिएगा कि which of the following union minister has inaugurated a water sports centre in Bilaspur Himachal Pradesh October 2022। यानी कि निम्नलिखित में से किस केंद्रीय मंत्री ने अक्टूबर 2022 में हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर में वाटर स्पोर्ट्स सेंटर का उद्घाटन किया है। अरे भैया नाम जब हमारे सामने आ गया स्पोर्ट्स, तो याद रखना है कि 99% चांस हो जाते हैं कि हमारे जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर है, स्पोर्ट्स मिनिस्टर उनके द्वारा ही यानी कि इसकी क्या की गई होगी, यानी कि इसका उद्घाटन किया गया होगा। लेकिन यहां पर सबसे बड़ी बात यह आती है कि हमारे जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर है उनका नाम है अनुराग सिंह ठाकुर, जो कि कहां से बिलोंग करते हैं, हिमाचल प्रदेश से ही बिलोंग करते हैं। तो जाहिर सी बात है कि इनके द्वारा ही किया गया है। जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात की जाए तो हिमाचल प्रदेश के अंदर कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसी है भाई, हमीरपुर जो है ना वो यहाँ की कॉन्स्टिट्यूएंसी है, इनका ध्यान रखना है। कॉन्स्टिट्यूएंसी का मतलब होता है कि जहां से ये चुनाव लड़ते हैं, जहां से ये चुनाव लड़ते हैं वो क्या होती है, कॉन्स्टिट्यूएंसी होती है, खास करके आप लोगों ने ध्यान रखना है। दूसरी चीज मैं आपको बता देता हूं, हमीरपुर है ना, आपको बता देता हूं कि स्पोर्ट्स यानी कि मिनिस्टर है जिनके द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है, कौन, अनुराग सिंह ठाकुर, याद रखना है ये अनुराग सिंह ठाकुर है, ठीक है, जिनके द्वारा इसका उद्घाटन किया जा रहा है। अगर हम बात करें तो 9 अक्टूबर 2022 को इसका इनोग्रेट किया, कहां पर, बिलासपुर हिमाचल प्रदेश है। बिलासपुर के बारे में पहले भी हम लोग चर्चा कर चुके हैं भाई, बिलासपुर के बारे में पहले भी चर्चा कर चुके हैं। दो दिन पहले हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने यहाँ पर किसी चीज का उद्घाटन किया था, आपको याद हो तो वो क्या था? A I I M S, AIIMS का उद्घाटन किया था, जिसके अंदर क्या था, तो ध्यान दीजिएगा कि मैंने आपको बोला था कि टोटल इंडिया के अंदर एम्स जो है, ठीक है, वो कितने हैं, तो 24 के करीब, यानी कि जो है उसमें से 19 अभी काम कर रहे हैं। कितने काम कर रहे हैं? 19 काम कर रहे हैं। और एक कहां पर ओपन किया जा रहा है, तो बिलासपुर हिमाचल प्रदेश के अंदर ओपन किया जा रहा है। भारत का पहला एम्स कौन सा था? कमेंट बॉक्स के अंदर फटाफट से लिख दोगे। जी हाँ, कुशाल यादव गुड इवनिंग, ठीक है, सलमुद्दीन अंसारी, जी हाँ धन्यवाद मेरे भाई। Dev Chaudhary good, Raghavi Gupta very good भाई, ठीक है। तो ये खास करके ध्यान में रखना है। It will dedicated to train athlete athletes जो है इन वाटर स्पोर्ट्स, यानी कि पानी के अंदर जो स्पोर्ट्स जैसे रोइंग है, है ना, रोइंग है या फिर याकिंग जो है, ठीक है, तो ये इन सभी की जो हम कह सकते हैं कि ट्रेनिंग जो है वो प्रोवाइड करवाई जाएगी। वाटर स्पोर्ट्स सेंटर जो है वो first of kind Himachal Pradesh के अंदर जो है वो ओपन किया गया ज्वाइंटली किसके साथ मिलकर, तो हमारी स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, इसके साथ में national thermal power. Most important जो बैंकिंग के स्टूडेंट है ध्यान दीजिएगा भाई, ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि वाटर स्पोर्ट ना पढ़ सकता है तो नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन यानी कि एनटीपीसी के साथ मिलकर इसको जो है क्या किया है, शुरुआत की जा रही है, ध्यान में रखना है, यानी कि स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया और एनटीपीसी द्वारा शुरुआत की जा रही है। जी हाँ बिल्कुल सही बात है। किसने बताया है? देव चौधरी, एम्स, अनुराग ठाकुर, हाँ मिरेकल जो बोल रहे हैं कि सर दिल्ली, बिल्कुल सही है सर। 1956 के अंदर न्यू दिल्ली के अंदर सबसे पहला जो है एम्स स्थापित किया गया था, और किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो जवाहरलाल नेहरू द्वारा स्थापित किया गया था, ध्यान में रखोगे सन 1956 के अंदर। ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। सबसे बड़ी चीज मैं आपको बता दूं कि हिमाचल प्रदेश के अंदर अगर हम देखें तो मैंने आपको बताया था कि हिमाचल प्रदेश में जो है, कहां पर गया हिमाचल प्रदेश, हाँ हिमाचल प्रदेश में जो है एक यानी कि भारत का पहल, वर्ल्ड का पहला इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन जो है, चार्जिंग स्टेशन जो है यानी कि खोला गया है, जो सबसे हाईएस्ट यानी कि सबसे ऊंची ऊंचाई पर खोला गया है, हाईएस्ट ऊंचाई पर खोला गया है charging electric vehicle charging station. तो वो कौन सी जगह खोला गया है हिमाचल प्रदेश में, उस जगह का नाम फटाफट से कमेंट बॉक्स के अंदर छाप दोगे, तब तक चलता हूं मैं आगे। जी हाँ, यूनियन मिनिस्टर डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने 26 सितंबर 2022 को अनाउंस किया है one week one lab, one week one lab एक थीम बेस्ड कैंपेनिंग शुरू की है जिसमें टेक्नोलॉजिकल ब्रेक थ्रू जो है या फिर इनोवेशन को बढ़ावा दिया जाएगा। इसको हम कह सकते हैं कि अपनी अपनी इनोवेटिव स्किल जो है, ठीक है, हमारी टेक्नोलॉजी के अंदर जो स्किल है उसको हम शोकेस कर सके, उसको हम दिखा सकें। तो वन वीक वन लैब नाम से किसने इनोग्रेशन किया, याद रखना है, डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने इनोग्रेशन किया था इसका। यूनियन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान यानी कि हमारे एजुकेशन मिनिस्टर, आपको पता होना चाहिए हमारे एजुकेशन मिनिस्टर है कौन? धर्मेंद्र प्रधान, जिन्होंने 20 सितंबर को स्केल नाम से एक एप्लीकेशन लॉन्च की थी, जिसका मतलब था skill certification assessment for leather employees. Leather employ यानी कि जो हम लेदर के बेल्ट पहनते हैं, जूते पहनते हैं ना, वो जो एम्प्लॉयज है तो उनको यानी कि क्या है कि अलग से स्किल जो है सिखाई जाए, चीजें सिखाई जाए, उसके लिए इसको लॉन्च किया था। ये हम लोगों ने खास करके ध्यान में रखना है। स्केल की फुल फॉर्म याद रखनी है, हमेशा इंपॉर्टेंट हो सकती है और हम लोगों से पूछी भी जा सकती है। तो उसके बाद में है union minister doctor Jitendra Singh ji जो है, उन्होंने 15 सितंबर 2022 को लॉन्च किया था dashboard of department of science and technology G D S T. तो ये भी हम लोगों ने ध्यान में रखना है। इसके बाद में हमारे सामने नेक्स्ट क्या दिया गया है, तो union minister state for textile कौन है? दर्शना जारदोश, जिन्होंने इनोग्रेट किया था silk mark expo in New Delhi. याद रखना है, इंपॉर्टेंट हो सकता है, पूछा जा सकता है। Information and broadcasting minister Anurag Thakur. अच्छा, अनुराग ठाकुर जो है वो हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर भी है और दूसरा कौन सा डिपार्टमेंट है उनके पास, तो इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर भी है, ये भी सब लोग ध्यान रखोगे, ठीक है। तो इन्होंने लॉन्च किया था आजादी क्वेस्ट लॉन्च किया था, जो क्या है एक सीरीज है ऑनलाइन एजुकेशनल गेम्स की, जो यानी कि बेस्ट और इंडिया के फ्रीडम जो स्ट्रगल थे, स्ट्रगलर थे, या कह सकते हैं जो फ्रीडम फाइटर्स थे हमारे, जिन्होंने यानी कि भारत को आजाद कराने के लिए इतनी मेहनत की थी, ठीक है, उन सभी की यानी कि हम कह सकते हैं कि ये सीरीज जो है वो शुरू की है। ध्यान में रखना, एक तरह का गेम शुरू किया है भाई, ठीक है। यूनियन मिनिस्टर जितेंद्र सिंह जो है इन्होंने लॉन्च किया है क्या, तो ध्यान दीजिएगा, इंडिया का पहला क्या development hydrogen fuel cell bus जो है वो लॉन्च किए, कहां, पुणे के अंदर। और ये क्वेश्चन आईबीपीएस क्लर्क के अंदर पूछा जा चुका है, ध्यान में रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भैया, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने क्वेश्चन पीछे पूछा था, किसी ने अभी तक जवाब नहीं दिया, तो मैं बता देता हूं। मैंने ये पूछा था आप लोगों से कि electric vehicle charging highest world का कहां पर लगा है, तो एक जगह है जिसका नाम है गजा। क्या नाम है? गजा नाम है, जो कहां है? हिमाचल प्रदेश के अंदर 500 मीटर ऊपर जो है ये व्हीकल चार्जिंग स्टेशन लगा है, 500। क्लियर है? जी हाँ, Mohit Kumar hello, good evening, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत मेरे भाई, है ना, राम राम, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्या दिया गया है तो देखते हैं। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, India grant the fund for greater Male connectivity project which country, यानी कि भारत ने किस देश को ग्रेटर माले है, मेल नहीं है, ये हिंदी बड़ी खतरनाक होती है क्योंकि क्या है कि गूगल जो है ना ट्रांसलेट नहीं कर सकता। हमारी हिंदी भाषा जो है बहुत जबरदस्त भाषा है जिसको हर कोई ट्रांसलेट नहीं कर सकता भैया, ठीक है। हाँ, ग्रेटर माले जो है कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट है, तो उसके लिए अनुदान दिया है भारत ने। मैं आपको बता दूं टोटल 400 मिलियन डॉलर देना था, जिसमें से भारत ने 100 मिलियन डॉलर अनुदान जो है वो दे दिया है, फंडिंग जो है वो दे दी है। कौन से देश को? तो याद रखिए माले किसकी राजधानी है? मालदीव की है, मालदीव, मालदीव की राजधानी है। तो इसको ये फंडिंग जो है वो दी गई है, जो कि हम लोगों ने ध्यान में रखना है। ध्यान दीजिएगा हमारे सामने, अरे भैया कहाँ भाग रहे हो यार, मैं आपको रोकने की कोशिश कर रहा हूं, आप भागे जा रहे हो। चलो ग्रेटर माले कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट की बात की जाए तो ध्यान दीजिएगा, ये यहाँ पर जो है ये प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है। यहाँ पर आपको पता है मालदीव जो है वो टुकड़ों में बंटा हुआ है, छोटे-छोटे, है ना। देखो इस तरीके से, ये देखो, ये, ये अपना भारत है, प्यारा हिंदुस्तान है ये हमारा, ठीक है। और ये प्यारे हिंदुस्तान के बाजू में श्रीलंका है, और श्रीलंका के इधर वाली साइड में आपको पता है छोटे-छोटे ऐसे है ना, अलग-अलग टुकड़े खंडों में बंटा हुआ है। तो इसके अंदर एक क्या है कि प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है, एक यानी हम कह सकते हैं कि सब चीजों को देखो इस तरीके से जुड़ा हुआ है, ये देखो, है ना, ये देखो आपको दिखाई दे रहा है ना, ये इस तरीके से बिखरा हुआ है पूरा। तो इसके अंदर क्या है कि एक दूसरे को जोड़ने के लिए इस तरीके का कोई प्रोजेक्ट जो है ना वो बनाया जा रहा है। तो उस प्रोजेक्ट के लिए फंडिंग भारत ने दी है, और कितनी दी है तो 400 मिलियन डॉलर दिए, जिसमें से 100 मिलियन डॉलर जो है ना वो क्या कर दिया, उसको पास कर दी है। ये खास करके आप लोगों ने ध्यान रखना है, ठीक है भाई। ये इंडियन ओशियन के अंदर है, आपको पता ही होगा सभी लोगों को, है ना, ये पूरा मैप के अंदर दर्शाया गया है, ठीक है। तो ये खास करके ध्यान में रखना है। देखो क्या है कि अगर हम बात करें, ये कॉन्ट्रैक्ट जो है लार्जेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है जो मालदीव के अंदर है ना चल रहा है, ग्रेटर माले कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट, जो कि अगर हम बात करें ग्रेटर माले प्रोजेक्ट जो है वो 6.74 किलोमीटर लंबा, लंबा एक ब्रिज बनेगा जो कि माले को जोड़ेगा नियर बाई जितने भी छोटे-छोटे आइलैंड है ना, जो विलिंगली है, गुलही फ्लू है, है ना, थिलाफूसी है, ठीक है, इनको आपस में जोड़ने का काम करेगा ताकि क्या है वहां पर जाने का रास्ता जो है आसान हो जाए, लोगों को कोई दिक्कत ना आए। टोटल कितने किलोमीटर का बनेगा तो इतना लंबा ब्रिज बनेगा जो हमारे पास दिया गया है। क्लियर है? देखो project funded by grant USD 100 million जो है वो भारत ने दे दिया, और इसके साथ में लाइन ऑफ क्रेडिट जो है वो 400 मिलियन और दिया। यानी सॉरी मैं माफी चाहूंगा, यहां पर मेरी बात को वापस लेना चाहूंगा कि 400 मिलियन टोटल जो है वो तो हमने लाइन ऑफ क्रेडिट दी है, लाइन ऑफ 100 डॉलर तो हमने दे दिया उनको कि आप 100 डॉलर का यूज करिए, आप जो है 100 डॉलर लगाइए, और 400 मिलियन डॉलर की जो है हमने उनको क्या दे दी है, ये हमने एलओसी दे दी है। LOC line of credit. Line of credit क्या होती है, ध्यान से सुनिएगा कि जहां पर यानी जैसे आपके पास एक क्रेडिट कार्ड है तो क्रेडिट कार्ड के अंदर एक लिमिट होती है। मान लीजिए एचडीएफसी बैंक वालों ने क्या है कि आपको क्रेडिट कार्ड दिया, हाँ एचडीएफसी बैंक वाले बहुत लूटते हैं भाई दुनिया को। आपको फोन करेगा, हेलो मैं एचडीएफसी बैंक से रिमा बात कर रही हूं, आपको क्रेडिट कार्ड चाहिए? अब मेरे जैसे भोले इंसान होते हैं, बोलते हैं नहीं मैडम जी नहीं चाहिए, फिर वो अपनी बातों में अपनी जाल में फंसा लेती है। ठीक, उनके पास टेक्निक ऐसी होती है भैया बात करने की। और देखो वहीं पिघलते हैं भैया, जितने भी लड़के हैं ना वहीं पिघलते हैं। बात करते करते हम बोलते हैं हाँ ठीक है मैडम जी दिलवा दीजिए, कितना मिलेगा? बोले इतना। क्या क्या चाहिए? बोले पैन कार्ड दे दीजिए, हम पैन कार्ड भेज देते हैं। उधर से क्या है, हमें हमारे पास आ जाता है, बाद में यूज कर लेते हैं, बाद में भरा नहीं जाता और वो स्कोर खराब होता है, जिंदगी में कभी लोन मिलता नहीं है। हाँ या ना, बात समझ में आ रही है ना? तो लाइन ऑफ क्रेडिट यानी कि आपके क्रेडिट कार्ड के अंदर जो लिमिट होती है ना, वो एक तरीके से हम कह सकते हैं कि लाइन ऑफ क्रेडिट ही है। मान लीजिए आपको क्रेडिट कार्ड दिया, आपको बोला गया कि बीस हजार रुपए तक जो है आप यूज कर सकते हो, ठीक है, तो आप बीस हजार तक यूज करोगे उतने पे इंटरेस्ट लगेगा, हाँ या ना? अगर बीस हजार पूरा यूज कर लोगे तो बीस हजार का इंटरेस्ट लगेगा, आप पांच हजार यूज करोगे तो पांच हजार का इंटरेस्ट लगेगा। तो इसी तरीके से हमने भी उनको कितना चार सौ मिलियन डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट दी है कि आप जो है चार सौ मिलियन तक यूज कर सकते हो, जितना यूज करोगे उतने का इंटरेस्ट हम लोग लेंगे। बात समझ में आई, हाँ या ना? तो ये ध्यान में रखना है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। First ever EV scooter name है विद्या वीवन, विद्या वीवन जो कि लॉन्च किया गया इंडिया के अंदर। तो विद्या वीवन जो है वो scooter of which of the following company, कौन सी कंपनी द्वारा इसको लॉन्च किया गया है? विद्या वीवन, विद्या वीवन नाम से जो है स्कूटर किसने लॉन्च किया है? टीवीएस मोटर कंपनी ने लॉन्च किया है, होंडा मोटर कंपनी ने लॉन्च किया है, हीरो मोटर कंपनी ने लॉन्च किया है, या फिर बजाज ऑटोमोबाइल कंपनी के अंदर अपने खुद के इलेक्ट्रिक व्हीकल, इलेक्ट्रिक मोटर बाइक निकलवाने के लिए। हाँ जी देव चौधरी मेरे भाई, रोजाना होती है शाम को, रोजाना जो है ना बच्चे जुड़ते हैं, आप लोग रोजाना जो है ना वो जुड़ा करो शाम को सात बजे, है ना, सात बजे डेली होती है। ध्यान दो यहाँ पर मैंने क्या बोला कि जो टीवीएस कंपनी है इसने क्या है कि भारत के अंदर, ये आपको पता है टीवीएस टू व्हीलर निकालती है, तो क्या हुआ कि बीएमडब्ल्यू कंपनी जो है इसने भारत के अंदर कौन सी यानी कि कंपनी के साथ टाई अप किया है इलेक्ट्रिक बाइक निकालने के लिए, तो याद रखना टीवीएस कंपनी के साथ टाई अप किया था जनवरी 2022 के अंदर, ये ध्यान में रखना है। और इसका राइट आंसर क्या आएगा, तो इसका राइट आंसर आएगा हीरो मोटोकॉर्प कंपनी के साथ जो है ये टाई अप हुआ है, ध्यान में रखना है, है ना। ये देखो Vidya V one powered by Hero, ठीक है, ये जो है बाइक जो है वो निकाली जाएगी। India's largest two wheeler manufacturer company, याद रखना भारत की सबसे बड़ी कंपनी कौन सी है, ठीक है, टू व्हीलर मैन्युफैक्चरर में बेचने में बात नहीं हुई है, मैन्युफैक्चरिंग में बात हुई है सबसे ज्यादा, तो मोटो हीरो मोटोकॉर्प है, ठीक है। ये क्या है, first model under its new brand Vidya के नाम से इन्होंने पहला इलेक्ट्रिक व्हीकल ये निकाला है, ध्यान में रखोगे, ठीक है।
और कहां पर इसको यानी कि लॉन्च किया है तो जयपुर से लॉन्च किया गया, ये भी हम लोगों ने ध्यान में रखना है, ठीक है। इसके साथ में जी धन्यवाद प्रकाश सरदायमा साहब, बहुत बहुत धन्यवाद, आपका प्यार और सत्कार यूं ही बना रहे। हम चाहेंगे कि आप जो है भगवान से दुआ करो कि ये जो आठ लोग हैं यहाँ बढ़ के जो है आठ हजार हो जाए, ठीक है, आठ हजार से आठ लाख भी हो जाए। बस बात यह है कि आपका प्यार साथ बना रहे। Based on the information revealed earlier the scooter will be offered in two variant, यानी कि दो वेरिएंट में ये अवेलेबल रहेगा, विद्या वी वन प्लस रहेगा और विद्या वी वन प्रो रहेगा। यानी कि प्रो और प्लस यानी कि लूटने के जो तरीके हैं, ठीक है, वो अलग-अलग रहेंगे, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। हीरो मोटोकॉर्प की बात की जाए तो फाउंडेशन इसका जो है वो 19 जनवरी 1984 को होता है और फाउंडर का नाम जो है उनका नाम था ब्रिज मोहनलाल मुंजाल और हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में और इस समय सीईओ का नाम है पवन मुंजाल। ये हम लोगों ने ध्यान में रखना है, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। रिसेंटली बैंकिंग सेक्टर के अंदर जो अपॉइंटमेंट हुई है, बैंकिंग सेक्टर यानी कि कोई ऐसी कंपनियां, ठीक है, जो क्या है कि इंडिया के अंदर फाइनेंस का काम करती है, इंश्योरेंस का काम करती है, इस तरह की कुछ कंपनियां जिनके अंदर क्या है अपॉइंटमेंट हुई, तो ध्यान दीजिए MD and CEO of Aviva life insurance company जो है उसके कौन बने हैं, तो असित रथ बने हैं, ध्यान में रखना है। देखो ये चीजें हम बार-बार लेके आते हैं, इसलिए लेके आते हैं ताकि हमें याद हो जाए, ठीक है, ताकि हम अच्छे तरीके से इसको ऑब्जर्व कर पाए। तो ये खास करके ध्यान में रखना है। ध्यान दीजिएगा कि MD and CEO of Aviva life insurance की बात करें तो असित रथ है, ठीक है। MD and CEO of Tamil Mercantile जो बैंक है, तमिलनाडु मर्चेंटाइल जो बैंक है, कौन है, तो कृष्णन शंकरा सुब्रमण्यम जो है वो इसके क्या है, एमडी एंड सीईओ, ध्यान में रखना है। Whole time member of SEBI, SEBI के होल टाइम मेंबर कौन बने हैं, तो अनंत नारायण गोपाल कृष्णा बने हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि सेबी जो है इसकी पहली, पहली महिला वीमेन है ना, आ, ए, जो इसकी, आ, जो कह सकते हैं प्रेसिडेंट है ना, प्रेसिडेंट जो है वो कौन बनी है, चेयरमैन कौन बनी है, फटाफट से कमेंट बॉक्स के अंदर बताओगे। पहली महिला चेयरमैन कौन बनी है सेबी की, security exchange board of India. आपको पता है इंडिया के अंदर दो ही डिपार्टमेंट है जो हम लोगों को संचालित कर रहे हैं। पहला है RBI, reserve bank of India, जो मनी मार्केट को कंट्रोल करता है, और दूसरा है SEBI, security exchange board of India, जो कि कंट्रोल करता है किसको, तो ध्यान में रखना है हमारे, यानी कि हम कह सकते हैं आ, जितना भी शेयर मार्केट वगैरह है, यानी कैपिटल मार्केट बोल सकते हैं उसको। MD and I of IDFC limited, IDFC limited के महेंद्र शाह बने हैं। MD and CEO of SBI general insurance के परितोष त्रिपाठी बने हैं। MD and CEO Manappuram finance की बात करें तो वीपी नंद कुमार है। MD and CEO CSB bank, ठीक है, परले मोंडा है। MD and CEO Aditya Birla capital की बात की जाए तो विशाखा मूल्य है। और MD and CEO Digit insurance की बात की जाए तो जसलीन कोहली है, इंपॉर्टेंट है, ऑलरेडी पूछा जा चुका है, ठीक है, ध्यान में रखना है, हम लोगों से आगे भी पूछा जा सकता है। क्लियर है? होप सो यहाँ तक सभी को बात जो है वो समझ में आ रही होगी अच्छे तरीके से। हम लोग जितनी चीजें पढ़ रहे हैं बहुत आसान और सिंपल लैंग्वेज के अंदर डिस्कस की जा रही है ताकि आप लोगों को पता चलता जाए। जी हाँ, माधबी पुरी बच, क्या नाम है? माधबी पुरी बच जो है वो सेबी की पहली महिला चेयरमैन है, याद रखना, Madhabi Puri Buch, B U C, Buch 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 है ना, ये गाना है ना, बच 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 मेरी नजरों से बच है भाई। चलो द एटी फर्स्ट यानी कि इक्यासीवें नंबर की annual convention of the Indian Road Congress जो कि has been held in which of the following city after 11 year, 11 साल बाद हेल्ड की गई है उस सिटी के अंदर। तो कौन से शहर में आयोजित की गई है वो हम लोगों ने बताना है। बेंगलुरु के अंदर, न्यू दिल्ली में, चेन्नई में या लखनऊ में? जी हाँ, नवाबों की नगरी लखनऊ के अंदर इसको यानी कि क्या है सेलिब्रेट किया गया, वहां पर इसको हेल्ड करवाया गया। 81 नंबर की यानी कि क्या है वार्षिक सम्मेलन था जो क्या है इंडियन रोड कांग्रेस का था, ध्यान में रखना, इंडियन रोड कांग्रेस। क्लियर है? ध्यान दीजिए, यहां पर दो तीन चीजें मैं आपको बताना चाहूंगा। अगर हम बात करें यूपी के बारे में, उत्तर प्रदेश के बारे में, तो काफी चीजें यहाँ की फेमस है और हम लोग हमेशा डिस्कस करते होते हैं, लेकिन दो चीजें आप लोग ध्यान में रखो। पहला, यहाँ की कैपिटल क्या है तो लखनऊ है। दूसरा, यहाँ के सीएम कौन है तो आपको पता है योगी आदित्यनाथ है ना, योगी जी हैं। और तीसरे यहाँ के गवर्नर कौन है तो आनंदीबेन पटेल है, जो कि गुजरात की मुख्यमंत्री भी रही हुई है, ठीक है। और इससे पहले सॉरी मैं माफी चाहूंगा, किसका ये अपना कौन सा पड़ोसी देश है, पड़ोसी देश नहीं पड़ोसी स्टेट कह सकते हैं, ठीक है, कौन सा, तो मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश की भी गवर्नर रह चुकी है, ध्यान में रखना है। मध्य प्रदेश की भी गवर्नर रह चुकी है, ध्यान में रखना है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। चलिए बात कर लेते हैं। तो ये दिया गया है एटी फर्स्ट आईआरसी 2022 8 अक्टूबर से लेकर 11 अक्टूबर तक, जो कि कहां हुआ, लखनऊ के अंदर हेल्ड करवाया गया था, ध्यान में रखना है। सबसे बड़ी चीज अ, अगर हम बात करें तो इसमें यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ जो है इन्होंने इनोग्रेट किया था। और कौन से नंबर की थी, तो लगभग यानी कि एटी फर्स्ट नंबर की थी और 1500 से ज्यादा लोगों ने यहाँ पर डेलीगेट्स ने भाग लिया, ये भी हम लोगों ने ध्यान रखना है। क्लियर है? चलिए बात करते हैं, मैं यहां पर लिख देता हूं, भारत के अंदर, भारत के अंदर कुछ ऐसे फ़र्स्ट चीज़ें, पहली बार ऐसी कोई चीज़ें जो हुई हो, भारत में पहली बार कोई चीज़ें जो हुई हो या फ़ेमस हो रिसेंटली, यानी कि अगर हम बात करें जनवरी 2022 से लेकर आज क्या डेट है, 11 अक्टूबर 2022 के बीच में जितने भी फ़र्स्ट टाइम कोई चीज़ हुई होगी तो उनके ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे, यहाँ पर देखेंगे। चलिए ध्यान दीजिएगा, महाराष्ट्र जो है पहला स्टेट बना है इंडिया का जिसने लॉन्च की है bus service with a totally digital ticketing system. Digital ticketing system के साथ बस से लॉन्च करने वाला, बस सर्विस लॉन्च करने वाला भारत का पहला स्टेट कौन सा है? तो महाराष्ट्र है, ध्यान में रखना है, ठीक है। India first internet radio, radio Aks जो है, ठीक है, वो क्या बना है for visually challenges launch in Nagpur, यानी कि जो विजुअली जिनको दिखाई नहीं देता, ठीक है, उन लोगों के लिए हम कह सकते हैं कि फ़र्स्ट इंटरनेट रेडियो लॉन्च किया है नागपुर के अंदर, रेडियो अक्स ध्यान में रखना है, ठीक है। इंडिया का पहला स्टील रोड जो कहां बनाई गई है? गुजरात में। गुजरात में कहां? तो गुजरात का एक शहर है Surat, diamond city of the India, वहाँ पर एक जगह है जिसका नाम है हजीरा। क्या नाम है? हजीरा, ठीक है। वहाँ पर ये जो है रोड बनाई गई है, ध्यान में रखना है। गुजरात में डायमंड सिटी सूरत, कपड़ों में भी आपको पता है पहले नंबर पर है, ठीक है। साड़ियां बहुत अच्छी बनती है, जब भी गुजरात घूमने आओ तो यहाँ से साड़ी लेके जाना, और जब बहुत ज्यादा पैसे हो जाएँ तो यहाँ से एक अपनी बीवी के लिए प्यारा सा सुंदर सा डायमंड भी लेके जाना, ठीक है, और उसकी उंगली में पहरा देना भाई, है ना। चलिए, तो India first steel road feature in Gujarat, ध्यान में रखना है। इंडिया का पहला प्योर ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट जो है वो कहां कमीशन किया गया है? तो आसाम के अंदर कमीशन किया गया है, ये भी हम लोगों ने ध्यान में रखना है। क्रिप्टो वायर, आपको पता होगा एक कंपनी है जिसका नाम है क्रिप्टो वायर, जो कि भारत की पहली कंपनी बनी है जिसने ग्लोबल इंडेक्स लॉन्च कर दिया है क्रिप्टो करेंसी के लिए, जिसका नाम है आईसी फिफ्टीन। और 2022 के अंदर जनवरी से लेकर अप्रैल तक जितने भी एग्जाम हुए थे उन सभी एग्जाम के अंदर ये सबसे ज्यादा बार पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, ध्यान में रखना है, ठीक है। जनवरी से लेकर, ठीक है, जितनी भी बार जो क्वेश्चन एग्जाम हुए थे उनमें सबसे ज्यादा बार जो क्वेश्चन पूछा गया था, कर लीजिए इसको, है ना, पाँच बार मोस्ट लगा लोगे तो भी कम पड़ेगा, ठीक है। कहां? लखनऊ के अंदर लॉन्च की गई है, ध्यान में रखना है। अभी लखनऊ के बारे में हम लोग पढ़ के आए हैं। कर्नाटका बिकम, कर्नाटका जो है वो भारत का पहला स्टेट बना है जिसने एवीजीसी सेंटर लॉन्च किया है, किसके लिए? एक्सीलेंस, एक्सीलेंस का सेंटर लॉन्च किया, ध्यान में रखना है। यूट्यूबर, यूट्यूबर एक नाम है जिनका नाम है प्राजक्ता कोली, जो कि इंडिया के पहले first UNDP youth climate champion बने हैं, ध्यान में रखना है। यह भी हमारे लिए मोस्ट इंपोर्टेंट हो सकता है। इंडिया का पहला heli hub, most important heli hub, जो कि गुरुग्राम हरियाणा के अंदर ओपन किया गया है। मैंने आपसे पूछा था कि यहां पर भारत का पहला, भारत का पहला ठीक है, एक एटीएम लगाया गया जिससे हम लोग क्या लेते हैं, जिससे हम लोग जो है यानी कि अन्न लेते हैं, गेहूँ लेते हैं, बाजरा लेते हैं, चावल लेते हैं, ठीक है। उसका नाम क्या है, मैंने एक दिन पूछा था, ये कमेंट बॉक्स में बताना है आफ्टर क्लास, क्लास खत्म होने के बाद कमेंट करके मुझे बताओगे कि क्या ये इसका नाम क्या है जो यहाँ पर स्थापित किया गया गुरुग्राम में, ठीक है। चलो ध्यान दो, इंडिया का पहला ओपन रॉक म्यूजियम, अरे भैया बहुत पुराने, बहुत साल पुराने, बहुत साल पुराने अगर हम बात करें तो यहाँ पर बड़े-बड़े पत्थर लाके रखे हैं और ओपन रॉक म्यूजियम बन गया है भारत का पहला, जहाँ पर क्या <coughs> माफी चाहूँगा, भारत के पुराने यानी कि बहुत साल पुराने, 300-400 साल पुराने बड़े-बड़े पत्थर जो हुआ करते थे वो लाकर यहाँ पर रख दिए हैदराबाद तेलंगाना के अंदर, ध्यान में रखोगे, यानी कि भारत का पहला ओपन रॉक म्यूजियम कहाँ बनाया है, हैदराबाद के अंदर, ध्यान रखोगे। KVIC Khadi village industrial corporation, ठीक है, जिसने लॉन्च किया इंडिया का पहला mobile honey processing van launch किया, ध्यान में रखोगे कहाँ पर, तो सिरोरा विलेज गाजियाबाद के अंदर ध्यान में रखना है। अगर आपसे पूछा जाए केवीआईसी द्वारा एक प्रोजेक्ट चलाया गया था जिसका नाम था बोल्ड, क्या नाम था, बोल्ड। इस प्रोजेक्ट को कहाँ से शुरू किया गया था, तो याद रखोगे उदयपुर राजस्थान से शुरू किया गया था। ये बोल्ड क्या था, तो जहाँ पर यानी कि ऐसी सूखी जगह है जहाँ पर कोई काम की नहीं है वहाँ पर बम्बू लगाना, क्या लगाना, बम्बू लगाना। बम्बू मतलब होता है बाँस के पेड़ लगाना, जिससे उस जगह को क्या है कि हरा भरा किया जाए। तो उदयपुर से कहाँ गया ये, उदयपुर से इसको भेजा गया भैया जैसलमेर, ठीक है। जैसलमेर से कहाँ भेजा गया, तो याद रखना है जैसलमेर से आया था ये अपना चलकर कहाँ, गुजरात की कच्छ में आया था। और कच्छ से कहाँ भेजा गया, तो कच्छ से भेज दिया गया इसे कहाँ, लद्दाख, ठीक है। तो इन जगहों पर यानी कि पेड़ बम्बू लगाए गए थे, तो केवीआईसी द्वारा शुरू किया गया था, याद रखना है। क्लियर है जी। राघवी गुप्ता, वेरी गुड बेटा, शाबाश, ठीक है। लेकिन कमेंट में देना था ये, फिर भी कोई दिक्कत नहीं, आपने यहाँ बता दिया अन्नपूर्ति जो है वो नाम रखा गया था, शाबाश, ठीक है। कोची जो है वो भारत का पहला ऐसी सिटी बनी है जहाँ पर वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट बनने जा रहा है, यानी कि पानी के अंदर जो है पहले मछली चलती थी ना, है ना, अब क्या चलेगी, मेट्रो चलेगी। क्या चलेगी, मेट्रो चलेगी। तो ये भारत का पहला बना, याद रखोगे। इंडिया का, इंडिया का पहला फूड म्यूजियम कहाँ बनाया गया, तो तमिलनाडु के थंजावुर में बनाया गया है। ये भी हम लोगों ने ध्यान रखना है, जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगा, पूछा जा सकता है, ठीक है। इंडिया का फर्स्ट ग्रास कंट्रो, अ, कंजर्वेटरी जो है वो उत्तराखंड रानी खेत के अंदर। देखो फूल से रिलेटेड जितनी भी चीजें, घास से रिलेटेड जितनी भी चीजें अगर आ जाए ना, तो बिना आँख बंद करके उत्तराखंड टिक कर देना, उत्तराखंड।
बहुत सारी ऐसी चीजें जो यहाँ पर यानी कि लॉन्च की गई है, फाउंड की गई है, है ना, उत्तराखंड रानीखेत के अंदर। इंडिया का पहला नेशनल योगासन स्पोर्ट्स चैंपियनशिप ऑर्गेनाइज कहाँ किया गया है? भुवनेश्वर के अंदर, ध्यान में रखना है। और भुवनेश्वर जो है वो भारत की पहली ऐसी सिटी थी जो 100% वैक्सीनेटेड सिटी कहलाई थी। कौन से समय में? जो आपको पता है कि ये महामारी जो हमारे देश में आई थी, है ना, आ, ये है ना, नाम नहीं लूँगा मैं इसका, नहीं तो आजकल क्या है कि इस तरह की चीजों के नाम ले लेते हैं ना, तो भी भैया क्या करते हैं, ये यूट्यूब वाले जो है हटा देते हैं वीडियो को, बोलते हैं इसमें आपने बहुत अच्छा वर्ड नहीं बोला, है ना, तो नाम नहीं लूँगा, बस याद रखना, ठीक है। त्रिपुरा जिसने लॉन्च किया है इंडिया का पहला क्रिकेट बैट, जो कि किससे बनाया जा रहा है? बम्बू से बनाया जा रहा है, ध्यान में रखना है। इंडिया का फर्स्ट फिशरीज बिजनेस इंक्यूबेटर जो है गुरुग्राम हरियाणा के अंदर लॉन्च किया गया है। और इंडिया का पहला रेडियो और इंटरनेट प्रोटोकॉल सिस्टम जो है वो कोलकाता के अंदर इनोग्रेटेड किया गया, ध्यान में रखना है। इंडिया का पहला टेस्ट ट्यूब बनी नाम से बुफेलो जो है वो कहां बोर्न की गई? गुजरात के अंदर, ध्यान में रखना है, ठीक है। ये ऑलरेडी मैं आपको बहुत बार करवा चुका हूं, ठीक है। और भारत की पहली यानी कि अगर आपसे पूछा जाए महिला पंचायत जो है वो भी कहां बनी, तो वो भी यानी कि महिला पंचायत कहां बनी थी, सॉरी बालिका पंचायत, माफी चाहूंगा, बालिका पंचायत कहां बनी, तो वो भी गुजरात के अंदर, कच्छ के अंदर एक जगह है जिसका गांव का नाम है कुनरिया पंचायत, कुनेरिया पंचायत, इस पंचायत को बनाया गया था गुजरात में, ध्यान में रखोगे। पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन जो है वो इंडिया का पहला ever euro green bond launch करने वाला पहली कंपनी बनी है। बॉन्ड क्या होता है ये हम बैंकिंग के अंदर पढ़ेंगे अच्छे तरीके से। India first drone forensic lab जो है वो कहां पर ओपन की गई, तो केरला के अंदर ओपन की गई, ये भी आप लोगों ने ध्यान रखना है। अगर यहां तक सभी को बात समझ में आई तो कमेंट बॉक्स के अंदर फटाफट ई ई टाइप कर दो ताकि मुझे पता चल जाए। चलिए ध्यान दीजिएगा, आज का लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। दिया गया है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने हाल ही में एक गांव था जिसका नाम है मोदेरा, ठीक है, जो कि मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट के अंदर आता है, ठीक है, गुजरात के अंदर, जिसको हाल ही में भारत का पहला 24 into seven solar powered village घोषित किया है। यानी कि 24 इंटू सेवन वहां के लोगों के घरों में जो है सोलर पावर से ही क्या है कि बिजली आती है, ठीक है। Modhera is now the for the sun temple situated. यहां पर क्या है कि सन टेम्पल भी है, bank of the Pushpavati river, कौन सी रिवर के ऊपर? पुष्पवती रिवर, याद रखना पुष्पवती रिवर के ऊपर। This temple was built during the which dynasty, यानी कि जो यहां मंदिर बना हुआ है वो मंदिर कौन सी डायनेस्टी के अंदर बनाया गया था, यानी कि कौन से वंश के अंदर बनाया गया था, वो हम लोगों ने बताना है। देखो बैंक के अंदर ना ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं भाई, इतना घुमा के ही पूछा जाएगा। अब हम लोगों ने जो प्रिपरेशन की है ना, वो हमने मोढेरा पढ़ा, मोधेरा पढ़ा, पहला first 24 four into seven solar power village पढ़ा, ठीक है, पुष्पवती रिवर पे है, ये भी नहीं पढ़ा होगा। और ये तो फिर पढ़ेंगे ही कहां से, कौन से यानी कि वंश के अंदर बनाया गया। तो याद रखना ये बनाया गया था चालुक्य डायनेस्टी के अंदर बनाया गया था, चालुक्य वंश के अंदर बनाया गया था भैया। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और एक नंबर कटना नहीं चाहिए, ठीक है। चालुक्य डायनेस्टी के अंदर बनाया गया था, ध्यान में रखना है, जिसका हाल ही में लोकार्पण किया हमारे नरेंद्र मोदी जी ने। Prime minister Narendra Modi has declare Modhera इस the Mehsana district के अंदर आता है, गुजरात का, है ना, इंडिया का पहला 24 four into solar power village है। जो अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि सन टेम्पल के नाम से भी जाना जाता है। और यहाँ पर सन टेम्पल जो सिचुएटेड है बैंक ऑफ पुष्पवती रिवर के ऊपर ध्यान में रखना है। ये यानी कि कब बना था, तो एक हजार छब्बीस तेईस C during the Bhima first जो आए थे, ठीक है, भीम फर्स्ट जो आए थे चालुक्य डायनेस्टी के अंदर, उनके द्वारा बनाया गया था। ये हम लोगों ने ध्यान रखना है, क्लियर है। यहां पर अगर हम बात करें तो लगभग 1300 से ज्यादा रूफटॉप यानी कि क्या है कि सोलर सिस्टम जो है वो लगे हुए हैं, याद रखना है, क्लियर है। बहुत बढ़िया राघवी बेटा, शाबाश, ठीक है। तो होप सो ये चीजें हम लोगों ने जो डिस्कस की आपको मालूम होनी चाहिए। अब बात करते हैं इलेक्शन कमीशन ने शिवसेना का जो सिंबल था ना उसको फ्रीज कर दिया भाई। क्या कर दिया? फ्रीज, फ्रीज कर दिया। हम बैंकिंग सेक्टर के अंदर जी इंडियन आर्मी संजीव कुमार, जय हिंद जय भारत, नमस्कार, आपका स्वागत है। लास्ट में जाते जाते जब भी आप आए, है ना, कहते हैं ना जब उठो तब सवेरा, तो ध्यान दीजिएगा कि इलेक्शन कमीशन ने फ्रीज कर दिया है शिवसेना का सिंबल। ये सिंबल क्यों से फ्रीज किया? दो वर्ड होते हैं बैंकिंग में, हम दो वर्ड पढ़ते हैं, एक पढ़ते हैं फ्रीज करना और एक होता है डोरमेंट। चलो पहले मैं आपको यह समझा देता हूं डोरमेंट और फ्रीज में क्या फर्क है। एक होता है डोरमेंट, ठीक है, या और एक होता है फ्रीज, ठीक है। ये दो वर्ड होते हैं। बैंकिंग सेक्टर की बात कर लेते हैं पहले, बाद में आएंगे वहां पर, ठीक है। डोरमेंट का मतलब होता है कि अगर कोई भाई बंधु बेली दोस्त बैंक में अगर अकाउंट ओपन करवाते हैं और उस अकाउंट को अगर वो अकाउंट ओपन करवाने के बाद भूल जाते हैं, यानी कि 24 मंथ तक, कितने महीने तक, 20, या फिर इनऑपरेटेड, इनऑपरेट अकाउंट, क्या बोलते हैं, इनऑपरेट अकाउंट, ठीक है, याद रखना है, क्लियर है। अगर आपसे पूछा जाए फ्रीज क्या होता है, तो मान लीजिए कि आपने बैंक के अंदर अकाउंट ओपन करवाया और अकाउंट में क्या हुआ कि पाकिस्तान से किसी ने आपके अकाउंट के अंदर पेमेंट डाल दी, कहां से डाल दी? पाकिस्तान से। यानी कि इनलीगल तरीके से अगर आपके अकाउंट में, इनलीगल तरीके से अगर आपके अकाउंट में क्या है कि ट्रांजैक्शन होता है, है ना, ट्रांजैक्शन होता है तो बैंक द्वारा उस अकाउंट को क्या कर दिया जाता है? फ्रीज कर दिया जाता है। यानी कि ना तो आप उसमें पैसा डाल सकते हो और ना ही आप पैसा निकलवा सकते हो, उसे कहा जाता है फ्रीज। और डोरमेंट क्या होता है कि आपने अगर यूज नहीं किया उस अकाउंट को तो वो 24 मंथ के अंदर आपका अकाउंट क्या हो जाएगा? डोरमेंट अकाउंट हो जाएगा। ये भी ध्यान में रखना है। चलो अब देखते हैं इस न्यूज को क्या है, ध्यान दीजिए। आपको पता है एकनाथ शिंदे भाई साहब ने क्या किया कि विधायकों को गोवा लेके चले गए, बोले कि आओ आपको गोवा घुमा के लाते हैं। अब गोवा लेके चले गए, वहां जाके बोल दिया एक कमरे में बंद करके कि यहीं रहना है, यहां से बाहर नहीं जाना भाई। बोले क्यों? बोले कि मैं प्रधान मुख्यमंत्री बनूंगा गुजरात, सॉरी महाराष्ट्र का। इधर शिवसेना के अंदर क्या हुआ कि जो शिवसेना के अंदर उद्धव ठाकरे जी तो जो थे, तो उनको पता चला कि ऐसा हो गया उनके साथ, तो दोनों के अंदर ये इस चीज को लेकर जंग छिड़ गई कि ये कहते हैं शिवसेना मेरी है और महाराष्ट्र के करंट सीएम एकनाथ शिंदे कहते हैं नाथों के नाथ एकनाथ, है ना, नाथों के नाथ एकनाथ, ये कहते हैं कि शिवसेना मेरी है। तो इन दोनों के लिए अलग-अलग पार्टी सिंबल जो है वो बनाने की कयास जो है वो लगाए गए, जिसके अंदर जो पहले वाला सिंबल था, है ना, उसको लॉक करके और अब जो मसाल जो सिर्फ है वो यानी कि दे दी गई है, तो वो किसको मिल गई है? तो वो तो मिल गई है भैया उद्धव ठाकरे को। एकनाथ शिंदे को अभी तक कोई भी सिंबल जो है वो मिला नहीं है, ठीक है। तो ये खास करके ध्यान, ये किसको मिल गया है? तो ये यहां पर, अ, उद्धव ठाकरे को जो है वो दे दी गई है, ध्यान में रखना है। क्लियर है? होप सो यहां तक सभी को बात जो है वो समझ में आई होगी। आप लोग हम लोगों से डायरेक्ट जुड़ सकते हो, EverExam करके अगर सर्च करोगे EverExam OFFICIAL तो क्या है हमारा चैनल मिल जाएगा। अगर आप लिखोगे डीसीए बाय संदीप सर तो मैं आपको मिल जाऊंगा, जहां पर आपको करंट अफेयर वगैरह जो है वो डेली मिलती रहेगी रेगुलर बेसिस पे। तो आप हमारे साथ जुड़ जाइए अच्छे तरीके से और हम लोगों के कनेक्ट में रहिए। ये आपको पीडीएफ जो है वो भी प्रोवाइड करवाई जाएगी। अगर आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए, तो होप सो आपको सारी कहानी समझ में आई होगी। थैंक यू सो मच और, uh, गुड नाइट। मिलते हैं कल वापस। हमारा रीजनिंग का लेक्चर रहता है आफ्टरनून में 2 बजे, उससे पहले मैथ का लेक्चर रहता है 1 बजे, 2 बजे रीजनिंग का लेक्चर रहता है और 7 बजे जो है हमारा करंट अफेयर का लेक्चर रहता है। तो तीनों लेक्चर यूट्यूब के ऊपर लाइव रहते हैं। जी हाँ, राघवी गुप्ता, क्या प्रॉब्लम है बेटा बताइए, आपकी प्रॉब्लम बताइए। प्रॉब्लम दूर करने के लिए तो बैठे हैं, बताओ प्रॉब्लम क्या है। अगर हमारे कर, दूर करने लायक होगी तो हम जरूर करेंगे, ठीक है। तो ये रेगुलर बेसिस पे आप जुड़ते रहिए हमारे साथ, नई नई करंट अफेयर सीखते रहिए, ये बहुत अच्छे तरीके से आपको काम आएगी। सिर्फ बैंक, एसएससी, रेलवे के लिए नहीं, यूपीएससी वगैरह के आप कोई भी गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हो तो उसके अंदर आपको क्या है ये काम आने वाली है, ठीक है भाई। चलो <clears throat> कोई दिक्कत परेशानी बेटा किसी को है तो पूछ लीजिए फटाफट, फिर ऑफ करते हैं, ठीक है। टाइम अपना आठ बज के चार मिनट हो चुकी है। आप लोगों का आभार और प्यार सत्कार यूं ही बना रहे, रेगुलर बेसिस पे आप जुड़ते रहिए। पॉलिटी का क्लास होता है, अच्छा ऐप पे पॉलिटी का क्लास होता है ना, तो बेटा ऐप पे शायद दो तीन दिन के लिए लगा है, फिर बाद में मॉर्निंग में हुआ करेगा वो, कोई चिंता का विषय नहीं है, ठीक है, चिंता का विषय नहीं है, वो मॉर्निंग में हुआ करेगा, ठीक है। दो तीन दिन आप रिकॉर्डेड देख लीजिए उसको, या इसको रिकॉर्डेड देख लेना जैसे आपको ठीक लगे। लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि करंट अफेयर रिकॉर्डेड में मजा नहीं आएगा, क्योंकि जितना हम अच्छे तरीके से यहाँ पर जो इंटरेक्शन रहता है आपस में वो में भी बेटर है। क्लियर है? चलिए तो thank you so much, bye bye, good night, take care. मिलते हैं कल वापस कितने बजे, तो कल मॉर्निंग में यानी कि एक बजे मैथ के साथ और दो बजे रीजनिंग के साथ, शाम को सात बजे वापस करंट अफेयर में। Thank you so much, bye bye, take care.